बिहार में नई सरकार के गठन के बाद Floor Test होना है। इससे पहले राज्य में सियासी हलचल तेज हो गई है। इसी बीच माले के विधायक महबूब आलम पूर्व सीएम जीतन राम manjhi से मिलने पहुंचे। इस मुलाकात को लेकर उन्होंने कहा कि manjhi जी का हाल चाल जानने आए थे, कोई राजनीतिक चर्चा नहीं हुई है। नमस्कार, मैं राहुल कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का Kochgaon Conversations में। बताते चले कि महबूब आलम और जीतन राम manjhi की मुलाकात आधे घंटे तक चली। इसको लेकर हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि महबूब आलम आते रहते हैं, हम हर परिस्थिति में nda के साथ हैं, हम लोग Floor Test में समर्थन करेंगे। इस सब के बीच JDU ने अपने विधायकों के लिए व्हिप जारी किया है। इसमें विधायकों से 12 फरवरी को विधानसभा में मौजूद रहने के लिए कहा गया है। हालांकि इस सियासी उठापटक के बीच नई nda सरकार ने एक बड़ा फैसला भी किया है। बिहार में 30,000 से ज्यादा नौकरियों की घोषणा की गई है। इस बाबत बिहार के डिप्टी सीएम Samrat Choudhary ने नए पदों की स्वीकृति प्रदान करने की एक list social media site X पर शेयर की है। उन्होंने लिखा है, मैंने माननीय मुख्यमंत्री Nitish kumar के निर्देशानुसार 30,547 नए पदों की स्वीकृति प्रदान की है। आपको बता दें कि इससे पहले rjd ने अपने विधायकों को बैठक के लिए बुलाकर Tejasvi yadav के आवास पर रोकने का फैसला किया है। 3 घंटे तक चली बैठक के बाद विधायकों तेजस्वी के 5 देश रत्न मार्ग स्थित आवास पर रोका गया। विधायकों के लगेज को भी आवास में भेजा गया है। इसको लेकर BJP नेता निखिल आनंद ने सनसनीखेज आरोप लगाया। उन्होंने कहा, यह महसूस करते हुए कि राजद के कुछ विधायक असहज हैं, पार्टी ने उन्हें नजरबंद करने के लिए एकत्र की है। दूसरी ओर राजद अनर्गल बयानबाजी कर मीडिया में सुर्खियां बटोरने की कोशिश कर रही है। वास्तव में nda पहले दिन से ही पूरी तरह आश्वस्त है और राजद का धूल चाटना भी तय है। बता दें कि आज जदयू कोटे के मंत्री श्रवण कुमार के घर पर जदयू के सभी विधायकों को भोज में बुलाया गया, मगर कुछ विधायक नहीं पहुंचे। मुख्यमंत्री Nitish kumar भोज में शामिल हुए, लेकिन कम विधायकों के पहुंचने से नाराज नजर आए। Nitish kumar 5 मिनट में ही बिना कुछ खाए वहां से निकल गए। इस बीच भोज में शामिल होने आई लेसी सिंह ने दावा किया कि जदयू के सभी विधायक एकजुट हैं, समय आने पर सभी Floor Test में नजर आएंगे। नई सरकार के गठन के बाद 12 फरवरी को Floor Test होना है। इसी दिन विधानसभा के नए स्पीकर का भी चुनाव भी होगा। Nitish kumar ने 28 जनवरी की शाम 8 मंत्रियों के साथ मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। आपको क्या लगता है, Nitish kumar बहुमत साबित कर पाएंगे? कमेंट करके बताएं। अभी के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन भी दबा दें, जिससे Kochgaon Conversations की कोई वीडियो मिस ना हो। धन्यवाद।